दोस्तों Pathaan आज है बांग्लादेश में इसका डे फाइव यानी कि फर्स्ट ट्यूसडे। कितना दोस्तों ये आज कमा सकती है और शुरुआत के चार दिनों के नंबर एज आ हमारे रिपोर्ट के अनुसार कितने हैं। वहीं इसके अलावा दोस्तों देखो कुछ यहाँ पे ट्रेड रिपोर्ट हमारे सामने आए हैं, वहाँ के हमारे जो सब्सक्राइबर्स हैं गाइज वो वो डाटा दे रहे हैं, लेकिन गाइज उसमें हम लोग कोई पुख्ता यहाँ पे कंफर्मेशन नहीं दे सकते। हालांकि हमारे सामने जो इंडियन वेबसाइट है जैसे कि बॉक्स ऑफिस वर्ल्ड वाइड या फिर बॉलीवुड हंगामा, उनके अनुसार जो रिपोर्ट आए हैं वो मैं आपके सामने ज़रूर साझा करूंगा। उससे पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट कि आप हमें सपोर्ट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसे ही और वीडियो मिलते रहें। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों देखो बांग्लादेश में जो Pathaan रिलीज़ हुई है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बोला, ये ही अपने आप में एक रिकॉर्ड है, यानी कि 1971 के बाद पहली कोई हिंदी बॉलीवुड मूवी गाइस रिलीज़ हुई है। तो अपने आप में जो कमाई हो रही है ये प्लस ही है, क्योंकि मूवी को बंगाली में डब किया गया नहीं है, बस स्क्रीन भेज दिए गए, वहाँ पे थिएटर में चल रही है। गाइज आपको पता होगा बांग्लादेश में अगर फिल्म इंडस्ट्री की बात करें तो उतना मतलब फैला हुआ नहीं है जितना अगर आप लोग पाकिस्तान का भी कंपैरिजन क्यों ना कर ले, तो काफ़ी कम गाइज थिएटर हैं बांग्लादेश में। बताया जा रहा है कि 42 थिएटर है, जिसमें अगर हम लोग शोज़ की बात करें तो लगभग 210 शोज़ में इसको रिलीज़ किया गया है। आ, तो इतने गाइज शोज़ में किस तरीके की कमाई हो सकती है ये तो आप लोग देख ही सकते हो। लेकिन दोस्तों अगर हम लोग as a box office world wide, box office world wide की अगर हम लोग रिपोर्ट माने, बॉक्स ऑफिस इंडिया का ही दोस्तों एक साइड है, तो उनके अनुसार डे वन में इस मूवी ने बांग्लादेश में 26-25 लाख रुपए कमाए थे ग्रॉस। अभी इसको इंडियन आईएनआर में कन्वर्ट करते हैं तो 19 लाख कुछ होता है, क्योंकि आपको पता है कि जो बांग्लादेशी टका है वो इंडियन रुपीज़ से कमज़ोर है। वहीं इसके अलावा दोस्तों दूसरे दिन के जो रिपोर्ट हैं वो 24 या फिर 25 लाख रुपए ऐसा सेम, क्योंकि दोस्तों तो हर दिन हाउसफुल चल रहा है। तो यहाँ पे बावन लाख रुपए के रिपोर्ट दोस्तों मेरे सामने आए थे कि शुरुआत के दो दिनों में कमाए, मैंने आपको कल सुबह बताया। वहीं इसके अलावा दोस्तों अगर हम लोग डे थ्री की कमाई के बारे में बात करें तो यहाँ पे इसके संडे के जो कलेक्शन है वो दोस्तों 27 लाख रुपीज़, क्योंकि देखो भाई यहाँ पे है ही नहीं दोस्तों सीट, मतलब बिल्कुल ही सीट भरे हुए हैं, तो यही 24, 25, 26, 27 इस तरीके के नंबर आ रहे हैं। तो यहाँ से अब तक जो नंबर सामने आए हैं ग्रॉस कलेक्शन वो आए हैं दोस्तों 75 लाख रुपीज़। जी गाइस यहाँ पे पिछहत्तर लाख से ऊपर ही आप लोग कह सकते हो। मे बी दोस्तों अगर मैं आपको कैलकुलेट करके बताऊं तो सेवेंटी सेवन या सेवेंटी एट करोड़ तक के गाइस कुछ रिपोर्ट यहाँ पे आए हैं ग्रॉस कलेक्शन। हमने तो गाइस डे वन का ही सोचा था कि लगभग भी लगभग करोड़ होगा। हालांकि दोस्तों मैंने वहाँ के जो यूट्यूबर्स हैं जो गाइस जानकार हैं उनसे पूछा तो उनका कहना है कि इंडिया की तरह यहाँ के जो ट्रैकिंग सिस्टम है बॉक्स ऑफिस का उतना दुरुस्त नहीं है, नंबर आते आते हफ्ते दो हफ्ते लग जाते हैं। तो ऐसे में ये जो नंबर आ रहे हैं आपके जो वेबसाइट बता रहे हैं बॉलीवुड हंगामा हो या फिर बॉक्स ऑफिस वर्ल्ड वाइड, वो भी आप लोग यकीन नहीं कर सकते उसके ऊपर भी। अभी गाइज अगर हम लोग हमें हमारे सब्सक्राइबर्स के दिए हुए रिपोर्ट्स की माने तो उनका कहना है कि डे वन में इस मूवी ने 95 लाख रुपीस कमाया डे वन में। जी हाँ गाइज, अगर हम लोग दूसरे दिन की कमाई एज अ बांग्लादेशी सब्सक्राइबर्स की गाइज बात करें तो उनका कहना है कि इसने शुरुआत के तीन दिनों में लगभग भी लगभग करोड़े के करोड़ के ही लगभग की कमाई की है, क्योंकि गाइज सारे शो हाउसफुल ही हैं। अगर हम गाइज अगर उनके हिसाब से देखें तो जैसे कि हमारे यहाँ बुक माई शो है वहाँ पे कुछ होगा, उनके अनुसार सीट ही नहीं है भाई, सीट ही नहीं है। शुरुआत के छः दिन तक तो सारे हाउसफुल है। जैसे कि गाइज आपको कुछ यहाँ पे नज़ारे भी देखने को मिल रहे होंगे, हाउसफुल के बोर्ड लगे हुए हैं। तो इस तरीके से लगभग भी लगभग दो करोड़ अस्सी पिचासी लाख रुपए के शुरुआत के तीन दिन फर्स्ट वीकेंड के दोस्तों नंबर है। मंडे को भी यही आप लोग मान सकते हो, लेकिन जितना उन्होंने बताया मैं वो आपको बता रहा हूँ। लेकिन इस इतना ज़रूर है कि गाइज़ जो नंबर है वो ऑफिशियली अभी तक सामने नहीं आए। तो इस तरीके से आप लोग कह सकते हो कि इस मूवी की कमाई अगर हम लोग यहाँ पे अपने बांग्लादेशी जो सब्सक्राइबर्स हैं उनके रिपोर्ट्स की माने तो बांग्लादेशी टका में इस मूवी में दो करोड़ अस्सी पचासी लाख रुपए कमाए, जो इंडियन आईएनआर में ढाई करोड़ रुपए होता है। इस मूवी की कमाई 397 करोड़ है, तो तीन करोड़ कमाता ही दोस्तों ये 400 करोड़ क्लब में एंट्री ले लेगी एज अ ओवरसीज। क्योंकि गाइस देखो बिना चाइना के 400 करोड़ तो भाई किसी ने भी नहीं किया, ना ही बाहुबली ने ना ही दंगल ने। तो ये एक बड़ा रिकॉर्ड हो जाएगा गाइस Pathaan के पास। तो इस तरीके के कुछ गाइस रिपोर्ट आ रहे हैं। बांग्लादेश में छः दिन तक लगातार हाउसफुल होने का रिकॉर्ड भी गाइस Pathaan के पास है। इसमें आपका क्या सोचना है बताओ कमेंट में। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।